Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty at Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. तो स्टूडेंट आज हम यहाँ पे punjab civil services के लिए एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे, राइट। डिस्कशन स्टूडेंट हम करेंगे हमारे PYQ paper को लेकर। बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से पूछते हैं और इवन बहुत सारे स्टूडेंट स्किप भी करते हैं। वो प्रीवियस ईयर जो पेपर होते हैं उनकी इतनी इंपॉर्टेंस को या तो उनको पता नहीं है, राइट, या फिर उसको वो मतलब पूरी तरीके से इग्नोर करते हैं, ठीक है। तो उसी पे हम आज डिस्कशन करने वाले हैं कि PYQ paper की कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। सी स्टूडेंट, नोटिफिकेशन आपकी इस साल कभी भी आ सकती है, राइट। तो आपकी नोटिफिकेशन जो है वो कभी भी आउट हो सकती है। तो स्टूडेंट आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए, राइट। अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल भी आपने स्टॉप नहीं करनी है, राइट। चाहे आप वर्किंग हैं, चाहे फिर आप स्टूडेंट हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ग्रेजुएशन ख़त्म हो चुकी है आपकी, आप एक you know आप और किसी एग्ज़ाम की भी तैयारी कर सकते हैं इसके साथ साथ, ठीक है। जब तक नोटिफिकेशन नहीं आती तब तक आप इसकी you know अपनी तैयारी जो है, अपनी प्रिपरेशन जो है उसको आप कंटिन्यू रखिए, राइट। Because after notification आपके पास टाइम बहुत ही कम होगा, ओके। तो लिमिटेड टाइम में उस टाइम पे प्रेशर भी बहुत होता है इस टाइम, राइट। तो आप थोड़ा सा अपने आप को प्रिपेयर रखिए, ठीक है जी, ओके। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हम आज का topic, that is our pre PYQ. Importance of previous year question paper क्या है, ठीक है, क्या ज़रूरत है इसकी, क्यों पढ़ने हैं भाई जो क्वेश्चन पहले ही आ गए। आप मेरे से पूछोगे कि मैम अब उसको क्यों डिस्कशन करना है उसके बारे में, वो तो आ ही चुके हैं ना मैम, राइट। और इवन मेरी तो सीरीज़ भी चल रही है PYQ के ऊपर, जिसमें हम डिटेल फॉर्म में, चाहे हम पूरे सेशन में पांच क्वेश्चन ही क्यों ना डिस्कस करें, तब भी हम उसको कंप्लीट करते हैं, राइट। उसमें हम डिस्कशन करते हैं सब टॉपिक्स के बारे में, जो भी उसमें स्टेटमेंट्स हैं उनको भी हम पढ़ते हैं अच्छे से, राइट। क्यों पढ़ते हैं आपको you know अगर आप उस सीरीज़ को फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आज का मेरा सेशन देखने के बाद आपको उसकी इंपॉर्टेंस समझ में आ जाएगी कि वो जो अभी तक थर्टी सेशन मेरे जा चुके हैं PYQ के ऊपर, इतने सारे सेशंस क्यों जा चुके हैं, क्यों इम्पॉर्टेंट है हमारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट आप एग्ज़ाम के बारे में एक चीज़ समझिए, एग्ज़ाम को लेकर एक चीज़ समझिए। सबसे पहले एग्ज़ाम को लेकर एक चीज़ समझो student, know your exam, know your exam pattern. किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, जस्ट लाइक अवर, आपको भी पता है महाभारत के अंदर जो चक्रव्यूह था उसको अभिमन्यु अभिमन्यु के बेटे ने you know भेदा था, उसको तोड़ा था, ठीक है। और उस चक्रव्यूह को तोड़ने के लिए उसको सबसे पहले उसने उसको सीखा, है ना, उसके बारे में उसने लर्न किया कि हाँ जी ये जो चक्रव्यूह है उसको किस तरीके से मुझे तोड़ना है, मुझे किस तरीके से इसको पार करना है।
एग्ज़ाम को स्टूडेंट आप उस चक्रव्यूह की तरह समझ सकते हैं जिसको क्रॉस करना बहुत ही मुश्किल है। अब आपको नहीं पता कि कहाँ से निकलना, कहाँ से एंटर करना, कहाँ से जाना, आपको कुछ नहीं पता इसमें, ठीक है। तो स्टूडेंट इस चक्रव्यूह को तोड़ना है, इस एग्ज़ाम, ये जो एग्ज़ाम है इसको आप एज ए चक्रव्यूह की तरह समझिए। तो जब आपको अगर चक्रव्यूह तोड़ना है उस एग्ज़ाम को, तो उसको सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि एग्ज़ाम के अंदर है क्या चीज़, क्या पूछा जाने वाला है। तो उसके सिर्फ दो ही मिरर्स हैं स्टूडेंट, उस एग्ज़ाम को देखने के दो ही मिरर्स हैं आपके पास। पहला आपका सिलेबस और दूसरा है स्टूडेंट आपका पीवाईक्यू। इसके अलावा स्टूडेंट उस एग्ज़ाम के बारे में जानने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है कि वो एग्ज़ाम किस तरीके का आ रहा है, उसका क्या लेवल है, क्या पैटर्न है, किस तरीके के वो क्वेश्चन पुट कर रहे हैं, एग्जामिनर का माइंडसेट क्या है, क्या डिफ़िकल्टी लेवल है, कितना पोर्शन कहाँ से आ रहा है, करंट अफेयर की कितनी इंपॉर्टेंस है, कितने क्वेश्चन कहाँ से आ रहे हैं, आपको कोई आइडिया नहीं लगेगा। सिर्फ ये दो चीज़ों के बिहाफ पे आप पता लगा सकते हैं इन सब चीज़ों का। सबसे पहले स्टूडेंट अगर मैं बात करूँ सिलेबस की, तो सी here student, syllabus जो है वो एक, वो बिल्कुल क्या है, एक तरीके का रेफरेंस की तरीके से दिया हुआ है, उन्होंने रेफरेंस पॉइंट ऑफ व्यू से दिया हुआ है। आप इसको एज ए रेफरेंस की तरह यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि जो सिलेबस दिया होता है, जैसे आप पंजाब पीसीएस की अगर बात करो तो नीचे उन्होंने एक लाइन, दो लाइन लिखी हुई है कि ये जो सिलेबस है ये जस्ट आपको सिर्फ एक गाइडेंस देने के लिए है कि हाँ जी आपको यहाँ यहाँ से आपका क्वेश्चन आ सकते हैं, बट बियॉन्ड that भी आपसे क्वेश्चन पुट किए जा सकते हैं। जैसे अगर आप स्कूल टाइम में थे तो आपके पास एक डिफाइंड, वेल डिफाइंड सिलेबस होता है कि हाँ जी ये बुक पढ़नी है यहीं से आएगा। फिर टेंथ में हो तो तब भी ऐसा ही होता है, जब आप ग्रेजुएशन करते हो तब भी आप ऐसा ही होता है, आपके पास पर्टिकुलर नोट्स होते हैं, पर्टिकुलर बुक होती है, पर्टिकुलर आपके पास सोर्स होता है, आपको बस वही पढ़ना होता है, वहीं से पेपर आता है। कभी भी ऐसा नहीं होता कि आउट ऑफ द बॉक्स जाके आपसे चीज़ें पूछ ली जाएँ। सेम चीज़ आप जेई करते हो, नीट करते हो, लेवल बहुत हाई है लेकिन सिलेबस वेल डिफाइंड है, आपको टॉपिक सब करने पड़ेंगे। समझ में आई? अगर आपने सारे टॉपिक कवर कर लिए, आपका नीट जेई क्लियर करने से आपको कोई नहीं रोक सकता।
But if we talk about competitive exams, competitive exam में भी अगर हम पीसीएस जैसे एग्ज़ाम की बात करें, punjab civil services के एग्ज़ाम की बात करें, चाहे फिर वो हमारा यूपीएससी क्यों ना हो, उसके अंदर जो सिलेबस है उसको जस्ट आप एज ए रेफरेंस की तरह यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि ऐसा बिल्कुल आप क्लेम नहीं कर सकते और ना ही उस सिलेबस को डिफाइन करने वाला ये क्लेम कर रहा है कि सिर्फ और सिर्फ इसी सिलेबस के अंदर से ही आपको पूछा जाएगा। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, राइट। करंट अफेयर है, करंट अफेयर का कोई भी लिमिटेशन नहीं है, वो आपको कहीं से उठा के करंट अफेयर पूछ सकता है, उसके पास ये अथॉरिटी है। तो स्टूडेंट सिलेबस जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ मतलब you know आपको सिर्फ एक आइडिया देता है, एक रफली आइडिया देता है कि हाँ जी इस तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन का डायरेक्शन लेके जाना है। जैसे मान लो उन्होंने पॉलिटी के बारे में बात की है तो पॉलिटी के बारे में आपके पास एक अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए। साइंस की बात की है तो साइंस की अच्छी खासी आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, चाहे फिर वो बेसिक है चाहे फिर वो एडवांस है, राइट। अच्छा, सेकेंड चीज़ जो होती है student that is our PYQ, जिस पे हम आज डिस्कशन भी कर रहे हैं स्टूडेंट। पीवाईक्यू जो है ये हमारा अ-, अनदर मिरर है स्टूडेंट, जो हमें उस मिरर का उस जो एग्ज़ाम है, है ना, जो हमारा एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है, जो पहले एग्ज़ाम्स हुए हैं, ठीक है, उनसे हमें एक आइडिया लगता है, ठीक है, एक आइडिया लगता है कि एग्जामिनर जो है वो क्वेश्चन किस तरीके से पूछ रहा है, ठीक है, ओके, ये बात क्लियर हुई। तो आपके सामने दो ही मिरर हैं उस एग्ज़ाम को देखने के लिए, पहला आपका सिलेबस और दूसरा आपका पीवाईक्यू। सिलेबस जो है वो किसी किसी एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छे से डिफाइंड है। जैसे अगर मैं पीसीएस की बात करूँ, पंजाब सिविल सर्विसेज की अगर मैं बात करूँ, तो हाँ उन्होंने सिलेबस बहुत अच्छे से डिफाइन किया हुआ है for the prelims as well as mains. But हाँ नीचे उन्होंने दो लाइंस भी लिखी हुई हैं जिन पे आपको गौर करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है हमारा pre-, previous year question paper. Previous year question भी हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है, जैसे मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं स्टूडेंट की प्रीवियस ईयर पेपर किस तरीके से करने चाहिए और इनकी इम्पोर्टेंस क्या है, ठीक है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो सी here student, अगर मैं बात करूं पीवाईक्यू की, तो जैसे अगर यूपीएससी की बात करूं तो यूपीएससी तो बहुत टाइम से हो रहा है, है ना। तो ऐसा तो है नहीं कि भाई आप जो है वो सारे साल के पेपर करने बैठ जाओ, नहीं, उसमें आपका एक लिमिट है कि आप लास्ट टेन ईयर के जो पेपर हैं आप उनको देखिए, राइट। सेम हमारा पी वाई, हमारा पंजाब सिविल सर्विसेज है, उसके आपको 2012 से लेकर और 2020 तक के आपको पेपर मिल जाएंगे। हर दो साल बाद पेपर हुआ है स्टूडेंट, तो आपको 2012 का पेपर मिलेगा, आप नेट से डाउनलोड कर सकते हैं, 2015 का, 2018 का एंड 2020 का। तो आपके पास टोटल फोर पेपर्स हैं PYQ for the punjab civil services.
तो आप स्टूडेंट स्टार्टिंग से पढ़िए, ठीक है, एक एक पेपर करके आप उसको पढ़िए, ध्यान से पढ़िए। अच्छा, पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आपने पेपर उठाया, एक तरफ आपने क्वेश्चन पेपर ले लिया, एक तरफ रख लिया आपने आंसर की, आपने पहला क्वेश्चन पढ़ा और इसका आंसर देख लिया। नहीं, this is the wrong method, ये गलत मेथड। अगर आप ऐसा कर रहे हैं अब तक तो आप गलत पढ़ रहे हैं। पीवाईक्यू करने का मतलब ये होता है स्टूडेंट कि जब आप क्वेश्चन को पढ़ो, जब किसी भी क्वेश्चन को आप पढ़ो, तब उसकी आप सारी स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ो कि हाँ जी क्वेश्चन को एग्जामिनर ने सेट कैसे किया, ठीक है। एक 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 क्वेश्चन जब आप पढ़ते जाते हो पढ़ते जाते हो, जब आप हंड्रेड क्वेश्चन पे आते हो और आप जब हंड्रेड क्वेश्चन के आंसर देख लेते हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने एक बार पी वाई क्यू कर लिया और उसके बाद आप उसको छोड़ दो। नहीं बच्चे, छोड़ना नहीं है, छोड़ना नहीं है उसको, आपको उसको छोड़ना नहीं है आपको। सी है स्टूडेंट, आप उसको छोड़ने की, यही तो बच्चे गलती करते हैं। पहला, एक ही बार में अगर आप पी वाई क्यू कर लोगे, एक बार आपने मान लो पी वाई क्यू कर लिया तो टू थाउजेंड ट्वेल्व का कर लिया, फिर आपने फोर्टीन का कर लिया, फिफ्टीन का कर लिया, फिर आपने टू थाउजेंड एटीन का कर लिया, ट्वेंटी का कर लिया, एंड दैट्स इट, हो गया। नहीं, ये पी वाई क्यू करने का तरीका नहीं है बच्चे। सबसे पहले, सबसे पहले आपको, अगर आप खुद से पढ़ रहे हैं, ठीक है, फिर उसके बाद में बात, अगर आप स्टूडेंट मेरे सेशंस लगा रहे हैं जो यूट्यूब के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट है, यूट्यूब के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट है abhimanu IAS के चैनल पे, राइट, फ्री ऑफ कॉस्ट। सबसे पहले स्टूडेंट आप इन सेशंस को देखिए, please watch this session, then you can understand कि हाँ जी जो पी वाई क्यू है उसको हमें किस तरीके से करके लेके जाना है। उसकी चारों स्टेटमेंट्स पढ़िए, फिर उसको समझिए, उस टॉपिक को आप समझिए कि हाँ जी सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि वो जो क्वेश्चन है क्या वो पॉलिटी का है, ज्योग्राफी का है। ज्योग्राफी में भी किसका क्वेश्चन है, फिजिकल ज्योग्राफी का है, ह्यूमन ज्योग्राफी का है, एग्रीकल्चर ज्योग्राफी का है, कहाँ से है वो क्वेश्चन, ये पता होना चाहिए बच्चे आपको। वो इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है, वो हमारा करंट अफेयर का क्वेश्चन है। करंट अफेयर में भी कहाँ से, कौन से पोर्शन, करंट अफेयर में भी तो कई पोर्शन है, राइट। वो पॉलिटिकल है, वो हमारा स्टैटिक प्लस करंट अफेयर को मिला के क्वेश्चन सेट किया उसने, उसने गवर्नमेंट स्कीम से क्वेश्चन पुट किए, ये आपको पता होना चाहिए बच्चे।
और फिर आप उसको ध्यान से पढ़ो कि हाँ जी ये जो क्वेश्चन है वो उसको किस तरीके से वो डिफाइन कर रहा है। ये बात क्लियर हुई आपको? ये बात क्लियर हुई आपको? और सेकेंड चीज जो मैं यहाँ पे ये करूँ बोलूँगी वो ये ये स्टूडेंट, जब भी आप फॉर एग्जांपल आप दिन में पूरे, मैं मिनिमम की बात कर रही हूँ, मिनिमम आप टू आवर पढ़ते हैं, तो जब आप टू आवर पढ़ के हटते हैं, ठीक है, मान लीजिए आप रात के टाइम पे पढ़ते हैं, तो सोने से पहले स्टूडेंट, सोने से पहले आप फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट जो है वो आप पी वाई क्यू ज़रूर देखें, ज़रूर देखें। चाहे आप कितनी बार भी, कितनी बार भी स्टूडेंट आप पी वाई क्यू कर चुके हैं, आप पी वाई क्यू को आप कंसिस्टेंटली आप उसको देखते रहिए। अगर आप रोज़ नहीं देख सकते, हर दूसरे तीसरे दिन उठा के जब भी आप बैठे हैं अपने पढ़ने से आपको लगता है कि मुझे ब्रेक की नीड है या मुझे आ, थोड़ा टाइम कुछ पढ़ने का मन नहीं कर रहा है न्यू, तो आप पी वाई क्यू उठाइए और उनको देखिए। स्टूडेंट बिलीव मी, जब भी आप उसको देखोगे, जितनी बार स्टूडेंट आप उसको देखोगे, आपको आइडिया लगेगा, आपको आइडिया लगता जाएगा कि हाँ जी इस तरीके से एलिमिनेशन, अरे ये स्टेटमेंट तो इस तरीके से पूछी गई है, ये स्टेटमेंट तो कितनी अच्छी है, ये ये न्यूज़ तो मैंने कल ही पढ़ी थी, है ना, ये वाला स्टैटिक पोर्शन तो मैंने कल ही पढ़ा था। तो आपको आइडिया लगता जाएगा बच्चे, आपको आपको पता चलता जाएगा कि हाँ जी जो जो आप पढ़ रहे हो वहाँ से पी वाई क्यू आए हुए हैं, इसका मतलब that sessions are very important, that section are very important. For example मान लीजिए आपने पॉलिटी के अंदर, पॉलिटी सब्जेक्ट के अंदर आपने पंचायती राज पढ़ा, पंचायती राज सिस्टम आपने पढ़ा, फिर आपने पी वाई क्यू लगाई। जब आपने पी वाई क्यू लगाई, इवन मैंने भी अपने सेशंस में ये बात बोली हुई है, तो आप देखोगे कि यार पंचायती राज सिस्टम में से 2012 में से क्वेश्चन आया है, 15 में भी पूछा हुआ है, 18 में भी पूछा हुआ और 20 में भी पूछा हुआ है। इससे आपको क्या आइडिया लगा कि Panchayati Raj system is a very important topic in the polity. आप क्या करोगे, पंचायती राज सिस्टम में से अगर उसमें कोई फैक्ट भी है, जैसे उसमें कई सारी कमेटीज़ हैं, स्वर्ण सिंह कमेटी, सॉरी दिनेश स्वामी कमेटी, काफ़ी सारी कमेटी हैं पंजाब पंचायती राज पे, और पॉलिटी की लक्ष्मीकांत में सब दी हुई हैं, इवन हमारी एनसीईआरटीज में भी मेंशन है वो चीज़। तो आप देखोगे कि इसमें से एक एक वर्ड जो है ना पंचायती राज सिस्टम का वो इम्पॉर्टेंट है, हर एक डेट जो है वो इम्पॉर्टेंट है। तो आप उस चैप्टर को टेन टाइम फिफ्टीन टाइम आप उसको रिवाइज करके उसके एमसीक्यू प्रैक्टिस करके आप उसको इतना पक्का कर लीजिए कि हाँ जी आपको पता है कि सेशन में से सेक्शन में से जो क्वेश्चन है वो बनता ही बनता है, तो आप उसको कर सकते हैं।
नहीं आया क्वेश्चन पेपर में तो कोई दुख वाली बात नहीं है बच्चे, आपको वो कहीं ना कहीं और ज़रूर हेल्प करेगा, आपको मेंस में वो हेल्प करेगा, आपको इंटरव्यू में वो हेल्प करेगा, क्योंकि पंचायती राज जो सिस्टम है हमारे इंडिया का, that is the third pillar of our democracy. Yes और no? Okay, so that's why student this is very important कि आप इस चीज़ को समझें। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपके सामने गवर्नमेंट स्कीम्स आ रही हैं, तो आप देख रहे हैं कि जैसे उस दिन भी मैं बात कर रही थी कि आशा स्कीम के बारे में हम बात कर रहे थे, आशा के बारे में हम बात कर रहे थे, राइट। तो आप देखोगे कि ऐसी ऐसी स्कीम जो है that is very important, जो हर साल पूछी जा रही है एग्जाम के अंदर। तो आप ऐसी चीज़ों पे आप ध्यान दोगे कि हाँ जी ऐसे जहाँ यहाँ से क्वेश्चन जो है वो वहाँ से बन रहे हैं। फिर हमने जैसे हमने यहाँ पे ऐसे भी नोट किया था, कई चीज़ें हम, हमने उस सेशंस के अंदर नोट की हुई हैं कि पंच जीके के अंदर पंजाब का जो कल्चर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, पंजाब की जो हिस्ट्री है, खास करके अगर कोई सिंगर है, कोई ऐसे सिंगर्स हैं जो मतलब you know जो बहुत ही फेमस है, सुरिंदर कौर जैसे हैं, है ना, तो ऐसे जो सिंगर्स हैं वो बहुत फेमस है और उनके ऊपर अगर कुछ भी ऐसा न्यू अपडेट आता है तो वहाँ से क्वेश्चन बनता है। यस और नो? तो पी वाई क्यू सेशंस जो हैं that is very important student, ठीक है। सबसे पहले तो आपको एग्जाम के बारे में ही आइडिया देते हैं, ठीक है, कि एग्जाम में एग्जाम एक्चुअल में किस तरीके से आ रहा है, किस तरीके से एग्जाम जो है वो सेट हो रहा है हमारा। सेकेंड थिंग, वो आपको बहुत अच्छे से ये टॉपिक्स कवर करने में वो आपको बहुत हेल्प करते हैं। कई बार क्या होता है कि आप जब आप थ्योरी पढ़ रहे होते हो, कई बार आप उस टॉपिक को नहीं करते, बट आप पी वाई क्यू के थ्रू उस टॉपिक को कवर कर जाते हो, तो बहुत सारे एक्स्ट्रा टॉपिक्स कवर करने में आपको हेल्प होती है। ठीक है जी, ये बात क्लियर हुई आपको? ठीक है, इंपॉर्टेंस समझ में आती है स्टूडेंट आपको हर एक सेक्शन की इंपॉर्टेंस समझ में आती है, डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस की, करंट अफेयर की कितनी इंपॉर्टेंस है, गवर्नमेंट स्कीम्स की कितनी इंपॉर्टेंस है, राइट, स्टैटिक पोर्शन की कितनी इंपॉर्टेंस है, राइट, गवर्नेंस की कितनी इंपॉर्टेंस है, आपको हर चीज़ समझ में आती है। वर्ल्ड हिस्ट्री की कितनी इंपॉर्टेंस है, पॉलिटिकल थ्योरीज की कितनी इंपॉर्टेंस है, आप हमने कितने सारे क्वेश्चन देखे थे पॉलिटिकल थ्योरीज के ऊपर। ठीक है बच्चे, तो इस तरीके से स्टूडेंट आपको पी वाई क्यू क्वेश्चंस की आपको बहुत अच्छे समझ होनी चाहिए कि हाँ जी जो पी वाई क्यू सेशंस हैं उनको हमें बहुत अच्छे से करना है। ठीक है, मैं आपसे ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप एक बार कर लीजिए, या हो सकता है आपको किसी और ने बोला हो कि एक बार कर लो पी वाई क्यू बहुत है, आपको आइडिया लग जाएगा। नहीं, मैं आपसे बिल्कुल नहीं कहूँगी, आप उसको कंटिन्यूसली आप उसको पढ़ते जाइए बच्चे, पी वाई क्यू कंटिन्यू आप उसको करते जाइए। मैं ये नहीं कहती कि आप हर रोज़ उठा के सौ सौ क्वेश्चन जो हैं वो आप हर रोज़ रिपीट कीजिए, नहीं, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रही हूँ। एक बार के लिए, वन सेकेंड, एक बार के लिए आप पी वाई क्यू को अच्छे से गो थ्रू कीजिए एंड आफ्टर that आप उसको टाइम टू टाइम जो है वो उसकी आप रिवीजन करते जाइए, ठीक है। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता प्रीलिम्स, तब तक आप उसको थोड़ा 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 कंटिन्यू जो है हर रोज़ अगर आप 10 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन आप उसके डेली देखिए, उसको रिपीट में देखिए, ठीक है, रिवाइज कीजिए उनको बार बार, ठीक है, उनसे रिलेटेड जो भी आपके टॉपिक्स हैं उनको आप कवर करते जाइए, ठीक है, क्योंकि इससे आपको बिल्कुल आइडिया लगेगा कि जो आप पढ़ रहे हैं वो आप सही पढ़ रहे हैं, ठीक है जी। तो समझ में आई कि importance of P Y Q क्या है, राइट। तो importance of P Y Q आज आपको समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन पेपर कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके प्रीलिम्स को लेकर, ठीक है। तो आगे जो हम नेक्स्ट सेशन करेंगे वो हम कवर करेंगे स्टूडेंट हमारे मेंस के जो पी वाई क्यू हैं। आज मैंने आपको प्रीलिम्स के पी वाई क्यू के सेशंस की इंपॉर्टेंस बताई जो मेरे यूट्यूब पे भी चल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे मेंस के पी वाई क्यू की, ठीक है जी। ये हमारा स्पेसिफिकली फोकस किया था मैंने प्रीलिम्स के ऊपर, ठीक है जी, प्रीलिम्स के पी वाई क्यू की क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। तो मेंस के किस तरीके से करने हैं, उनकी क्या अप्रोच रहनी चाहिए, उनके बारे में भी हम आगे डिस्कशन करेंगे, ठीक है जी। ओके स्टूडेंट, इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है। इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the PCS exam from fifteenth Jan, ठीक है। ये जो हमारी फिफ्टीन जैन आ रही है वहाँ से हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services, जिसमें हम बेसिक से स्टार्ट करेंगे स्टूडेंट, ठीक है। बिल्कुल ज़ीरो लेवल से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है, जिसमें हम अपने बेसिक्स कवर करेंगे सबसे पहले, फिर हम अपने एडवांस पोर्शन को कवर करेंगे, प्रीलिम्स मेन सबका करेंगे, ठीक है। सिक्सटी परसेंट सिलेबस आपको भी पता है प्रीलिम्स का और मेंस का सेम होता है, तो उसको हम प्रीलिम्स से पहले पहले ही कवर कर देते हैं, सो that बाद में जाकर बच्चों के ऊपर मेंस के टाइम पे बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं होना चाहिए, ठीक है। कुछ कुछ पोर्शन होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ मेंस के टाइम पे ही करने चाहिए, वो हम उसी टाइम पे कवर करेंगे, ठीक है जी। इसमें आपके वीकली टेस्ट भी होते हैं, डेली बेसिस पे थोड़े बहुत जो you know जो भी आपका टॉपिक होता है उससे रिलेटेड भी आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए मिल जाते हैं, ठीक है। ये जो बैच है ये ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में अवेलेबल है, आप किसी में भी you know अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है जी। और कोई भी क्वेरी है स्टूडेंट आपको टाइम मैनेजमेंट से रिलेटेड, शेड्यूल से रिलेटेड, आप एक वर्किंग एस्पिरेंट है, आपको नहीं समझ में आ रहा है कि किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए, ठीक है जी, या मैं किस तरीके से मैनेज करूँ, आप एक आर्मी पर्सनल हैं, ठीक है, तो आपको समझ में नहीं आ रहा है कि हाँ जी ड्यूटी के साथ साथ मुझे किस तरीके से you know PCS officer बनने का अपना ड्रीम पूरा करना है, ठीक है, so then you can contact with me, आप मेरे से बात भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप नीचे abhimanu का आपको लिंक दिया गया होगा, वहाँ पे आप क्लिक करके abhimanu पे जाकर आप कॉल करके मेरे से बात भी कर सकते हैं। आपकी जो हमारी टीम है वो रिसेप्शन पे वो हम मेरी बात करवा देंगे, ठीक है। आप बोल देना कि गुरविंदर मैम से बात करनी है जो फैकल्टी हैं, राइट, ओके, ठीक है जी। तो कोई भी आप you know अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, ठीक है जी, ओके ओके।
तो मैं इसी के साथ सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ। Thank you, thank you so much, have a nice day.